आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं Adani Wilmar स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के पर्सनली मैं बहुत ही बुलिश हूं और शायद आपको याद हो तो आज से कुछ समय पहले सोनाकॉम आईपीओ लिस्टेड हुआ था। सेम उसी की तरह इसके फॉर्मेशन भी, बेस फॉर्मेशन ठीक उसी की तरह बनते हुए दिख रहे हैं और एडिबल ऑयल के बढ़ते हुए प्राइस और रूसी, रशिया और यूक्रेन का जो कन्फ्लिक्ट है, श्योरली ये स्टॉक बेनिफिशरी होने वाला है। और जिस प्रकार से इसने 310 के प्राइस को रिजेक्ट किया और उसके बाद कंटिन्यूअस मोर देन 5% की तेजी से स्टॉक में पिछले तीन दिन से आते हुए दिख रही है। हमने आपको कहा था कि ये निफ्टी इंडेक्स को जरूर बीट करेगा और काफी तेजी से ये स्टॉक ऊपर जाने वाला है। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक को अगर आप देखेंगे तो इसके buyer more than three times to the seller, seller से तीन गुना ज्यादा बायर है और volume is more than two C R. Technically ये स्टॉक बहुत ही स्ट्रांग लग रहा है और तीन सौ बिरासी के ऊपर के क्लोजिंग पे इस स्टॉक में वन साइडेड अपट्रेंड देखने को जरूर मिलने वाला है। तो फियरफुल होकर के इस स्टॉक को सेल नहीं करें। अगर पहले की बाइंग है तो पोजीशन बनाए रखें, अगर नहीं है तो यहां भी आप स्मॉल क्वांटिटी स्टॉक बाई कर सकते हैं, डरने की कुछ भी बात नहीं है। फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर है और श्योरली इस स्टॉक में 600 तक के targets within one month 1.5 month के आसपास में इस स्टॉक का टारगेट मोर देन 600 श्योरली आपको स्टॉक में दिखने वाला है।